ओम स्री गणेश अनमा दोस्तों ओम गणपती समधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तों हम आज बात करने वाले हैं 17 सक्टूबर बुद्वार आज के कन्यारा सिफल के बारे में कि आज के दिन इनको किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों से इनको सावधान डेना होगा और साथ ही इनका बिजनेस और विवसाय कैसा रहेगा केरियर कैसा रहेगा घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लव डाइफ कैसी रहेगी और साथ ही स्वास्त की महत्पून जानकारी भी हम आपको देंगे और आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बनाने के लिए एक उपाय भी बताएंगे दोस्तो वीडियो आगे सुरू करने से पहले मेरे आप लोगो से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नए तो इस चैनल को सब्क्राब करें और साथ में नोटफिशन की बेल को भी दमाएं जिससे आप तक समय समय पर नहीं नहीं महत्पून वीडियो पहुंच सके तो चलिए दोस्तो बात कर लेते हैं कैसा रहेगा जियां दोस्तो अपनी उर्चा से आप बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं आपका confidence बड़ा हुआ रहेगा seniors आपके काम से खुश रहेंगे जियां दोस्तो आप कुछ नया काम करने की सोच सकते हैं जो आगे आपको धनलाब के अफसर देगा रुका हुआ फसा हुआ पैसा मिलने की संभावना है जियां दोस्तो अगर आप कोशिस करें तो आपको सोचे वे कुछ जरूरी काम समय पर पूरे होंगे आप कोई भी फैसला लें काफी सोच समध करी लें बविश्य को और बहतर बनाने के लिए आज जरूरी कदम उठाएंगे आपकी सभी योजनाए समय से पूरी होगी जियां दोस्तो आरतिक इस्तिती मजबूत होगी लेकिन महनत करनी पड़ेगी आपका पूरा दिहान अपने केरियर को आगे बढ़ाने पर ही रहेगा और आपको किसी जरूरत मंद की मदद करके काफी खुशी महसूस होगी आपको अपने सभी कारियों में सफलता मिलेगी अगर कोई लाब का अवसर मिले तो उसे अपने हाथों से ना जाने दे और साथ ही बिजनेस और निजी जीवन में अपने व्रोधियों से सावधान रहें आपको नए लोगों से थोड़ा संबल कर रहना होगा जिया दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपकी नेगिटिव बातों के बारे में दोस्तों आज यात्रा से कष्ट हो सकता है वहान और मसीनरी से सावधान रहें आप जो भी कारी करें सोच समधिकर करें हो सेके तो किसी वरिष्ट की सलावस्त लें बोलने से पहले थोड़ा सोच लें कई ये बात सामने वाले को बुरी ना लेगे आज जीवन साती से कोई अन्वन हो सकती है किसी यात्रा को लेकर अब बात कर लेते हैं आपके विश्टाय और केरियर के बारे में आपका आर्तिक पक्ष पहली किया पकिछा और मजुबत होगा व्यापारी वर्प को अचानक से कोई बड़ा धनलाब हो सकता है आपका पूरा दिहान केरियर को आगे बढ़ाने में ही रहेगा कारिय चेतर में आपको अच्छी खासी सफलता मिल सकती है बविश्य को बहतर बनाने के लिए आप नई कदम उठाएंगे अब बात कर लेते हैं आपके घर परिवार के बारे में आपके परिवार में खुश्यों का माहुल बना रहेगा आप परिवार बालों के साथ कहीं घूमने फिरने का भी पिलान बना सकते हैं परिवार के रिष्टों में इससे मजबूती आएगी माता पिता का आसिरवात प्राप्त होगा बहाई बैनों में आप ती इसने और प्यार बढ़ा रहेगा घर परिवार में खुश्यों का महल रहेगा आपको अपने व्रोदियों से तोड़ा बचकर रहना होगा दोस्तों आपकी लव लाइप कैसी रहेगी जीवन साती के साथ आप अपने रिष्टों को लेकर ज्यादा भावोग हो सकते हैं विवाईत जातकों के लिए दिन अच्छा रहेगा आप जीवन साती के साथ कहीं घूमने फिरने का प्लान भी बना सकते हैं जीवन साती को लाब का अवसर प्राप्त होगा आपकी किसी से मुलाकात आज दोस्ती में बदल सकती है दामपत जीवन काफी प्रेमपूर्ण मना रहेगा जीहां दोस्तों, आपका स्वास्त कैसा रहेगा स्वास्त संबंदी समश्याओं से दूर रहने के लिए आप रोजाना वियायाम करें जिसे पेर और हातों में सूजन और दर्द की समस्या से बचा जा सके ये समस्य हैं मौसम परिवर्तन से उत्मन हो सकती हैं आपके लिए बहतर होगा नियमित योग करें वियायाम करें प्रानायाम करें और पूर्ण रूप से स्वस्त रहें दोस्तो आज आप ये उपाई अवश्य करें भगवान स्री कनेश को पांच पीले रंकी मिठाई का भोग लगाएं और इसी के साथ हरी दूरा और पित करें और 108 बार इस मंतर का जाप करें ओम गंगन पती नमा ओम गंगन पती नमा इस प्रकार उपाय करने से आपकी मनो कामनाई सिग्द पूर होंगी दोस्तों आपको भगवान स्री गणेश का अश्रवात प्रापतू कमेंट में जे गणेश वस्ते लिखें धनवाद दोस्तों आपका दिन सूब और मंगल में हो